Hello friends, welcome back to my channel. आज से हम Polity Ghatna Chakra शुरू करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे कुछ बताना चाहूँगा। इस घटना चक्र में टोटल अबाउट 240 से 41 चैप्टर्स हैं। तो आ, हमारा शेड्यूल क्या रहेगा, मतलब हम किस तरीके से पढ़ेंगे, मैं आपसे ये बताना चाहता हूँ कि आ, इसमें जितने भी चैप्टर्स हैं हम एक एक करके सारे चैप्टर्स को कवर करेंगे। तो हमारा जो तरीका रहेगा वो क्या रहेगा कि सबसे पहले हम चैप्टर वाइज शुरू करेंगे और उस चैप्टर से जितनी भी चीज़ें हैं, जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, उन सभी चीज़ों को देखेंगे और उसके बाद उन चैप्टर्स रिलेटेड घटना चक्र में जितने भी सवाल दिए हुए हैं उन सवालों को सॉल्व करेंगे। मैं आपको आ, कुछ और भी चीज़ें बताना चाहता हूँ कि इस चैप्टर के नोट्स पर्सनली मैंने प्रिपेयर किए हैं और मुझे लगता है कि आ, इससे शॉर्ट नोट जिसमें सभी कुछ चीज़ें दी गई हो, मतलब इंक्लूड करने की कोशिश की गई हो, यूट्यूब पे अभी तक अवेलेबल नहीं होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा चैप्टर है वो है the constitutional development of India.
Okay, शुरू करते हैं। हमारा पहला चैप्टर है कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट डेवलपमेंट इन इंडिया। परेशान मत होइए, हमारी ये क्लास हिंदी में ही होने वाली है और राइटिंग मेरी थोड़ी सी ख़राब है। एक्चुअली मेरा पेन जो है वो ख़राब हो चुका है, तो मैं हाथ से ही लिख रहा हूँ, तो थोड़ा सा एडजस्ट कीजिएगा। खैर मैं बोलता रहूँगा तो चीज़ें क्लियर होती रहेंगी। ओके, तो पहला चैप्टर है कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट इन इंडिया। देखिए सबसे पहले क्या होता है कि 1600 में, ओके, 1600 एडी में, ठीक है, ब्रिटेन में 1600 एडी में ब्रिटेन में एक कंपनी होती है जिसका नाम होता है मर्चेंट मर्चेंट एडवेंचरर्स। ओके, एक कंपनी होती है मर्चेंट एडवेंचरर्स। ओके, अब क्या होता है कि ये जो कंपनी होती है वो 1600 में ब्रिटेन की क्वीन से एक चार्टर ग्रांट कराती है। चार्टर ग्रांट कराने का मतलब क्या है कि ब्रिटेन की क्वीन से एक परमिशन लेती है भारत में ट्रेड करने का। तो ये जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी होती है वो 1600 एडी में ब्रिटेन की क्वीन क्वीन एलिजाबेथ से, उस वक्त ब्रिटेन की क्वीन होती है queen Elizabeth first. Okay, Britain की क्वीन क्वीन एलिजाबेथ से एलिजाबेथ से एक चार्टर ग्रांट करवाती है, एक चार्टर ग्रांट करवाती है। चार्टर का मतलब होता है परमिशन, ठीक है, भारत में ट्रेड करने के लिए चार्टर ग्रांट करवाती है। उसके बाद क्या होता है कि ये कंपनी ये कंपनी इंडिया में आती है 1608 एडी में। 1608 एडी में ये कंपनी भारत में आती है। किस नाम से? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से। ओके, यहां तक चीजें क्लियर हो रही हैं। सबसे पहले क्या होता है कि 1600 एडी में ब्रिटेन में एक कंपनी होती है जिसका नाम होता है मर्चेंट एडवेंचरस। ओके, वो 1600 में ब्रिटेन की क्वीन, ब्रिटेन की क्वीन से एक चार्टर ग्रांट करवाती है भारत में ट्रेड करने के लिए, और उसके बाद 1608 एडी में वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से भारत में आती है। ओके, अब उसके बाद क्या होता है, इसके बाद 1765 में, 1765 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का बैटल होता है शाह आलम से, मुगल बादशाह शाह आलम से युद्ध होता है। ओके, इस बैटल को हम battle of Buxar, battle of Buxar मतलब बक्सर के युद्ध के नाम से भी जानते हैं। ओके, तो अब क्या होता है कि 1765 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का मुगल बादशाह शाह आलम के साथ युद्ध होता है। अब इस बैटल में क्या होता है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो होती है वो इस बैटल को जीत जाती है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी इस बैटल को जीत जाती है और इस बैटल को जीतने की बा-, जीतने के बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बंगाल, बिहार और ओडिशा, ओडिशा की दीवानी राइट्स मिल जाती हैं। क्या मिल जाती हैं? दीवानी राइट्स मिल जाती हैं। अब ये दीवानी राइट्स क्या होती हैं? तो दीवानी राइट्स होती हैं राजस्व, राजस्व एवं दीवानी न्याय, राजस्व एवं दीवानी न्याय के अधिकार, मतलब revenue and justice, revenue and justice के राइट्स मिल जाते हैं। ओके, तो यहां तक चीजें क्लियर हुई होंगी आपको। तो हमने अभी तक क्या देखा कि सबसे पहले क्या होता है, 1600 एडी में ब्रिटेन में एक कंपनी होती है जिसका नाम होता है मर्चेंट एडवेंचरस। वो वहां की क्वीन, आ, उस वक्त की क्राउन से एक चार्टर ग्रांट करवाती है, ठीक है। उस चार्टर का मतलब है एक परमिशन ग्रांट कराती है कि वो भारत में जाकर ट्रेड करेगी। उसके बाद 1608 एडी में वो भारत आती है, किस का, किस नाम से? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से। उसके बाद 1765 में शाह आलम से British East, British East India company का युद्ध होता है, जिसे हम बैटल ऑफ बक्सर के नाम से भी जानते हैं। और इस बैटल के बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, जैसा मैंने बताया, बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी राइट्स मिल जाती हैं। दीवानी राइट्स का मतलब क्या होता है? राजस्व एवं दीवानी न्याय के अधिकार, मतलब रिवेन्यू और जस्टिस से रिलेटेड राइट्स उसको <clears throat> मिल जाते हैं। अब इसके बाद की चीजों को हम दो भागों में डिवाइड करते हैं। ओके, इसके बाद के समय को हम दो भागों में बांटते हैं। पहला जो होता है, पहला जो है हमारा वो है कंपनी रूल। पहला जो हमारा है वो है कंपनी रूल, ठीक है। कंपनी रूल जो है वो हमारा 1773 से ओके 1815 तक रहेगा, ओके। और जो सेकंड है वो हमारा है क्राउन रूल। सेकंड हमारा है क्राउन रूल, और क्राउन रूल जो है वो 1858 से 1947 तक रहेगा। यहां तक चीजें क्लियर है, ये कुछ बेसिक था। अब यहां से हमारा मेन टॉपिक शुरू होता है, ओके। और इसके बाद आपको बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। यहां तक जो भी हम देख रहे थे वो सारी चीजें हमारी बेसिक्स थी, ठीक है। तो अब यहां के बाद आगे के टाइम पीरियड को हम दो भागों में बांटते हैं। पहला है कंपनी रूल और दूसरा है crown rule, okay. Company rule 1773 से 1858 तक चलता है और क्राउन रूल 1858 से 1947 तक चलता है। बेसिकली कंपनी रूल जो है, कंपनी रूल के टाइम पीरियड पे जो शासन होता है वो प्रत्यक्ष रूप से कंपनी के ही हाथ में होता है, ओके। तो अब कंपनी रूल के बाद क्राउन रूल आता क्यों है मैं ये भी आपको बता देता हूं। तो अठारह सौ सत्तावन में एक विद्रोह होता है, एक क्रांति होती है जिसे अट्ठावन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के हमसे, हाँ, के नाम से हम जानते हैं, जो कि एक काफी इंपॉर्टेंट और काफी, अ, फेमस, अ, <clears throat> विद्रोह है हिस्ट्री में। तो उस क्रांति के, उस क्रांति के बाद ब्रिटेन के क्राउन को ऐसा महसूस होता है कि अगर अब, अ, प्रत्यक्ष रूप से वो भारत के शासन को अपने हाथों में नहीं लेंगी तो भारत से, अ, हो सकता है कि भारत से जल्द ही भारतीयों के द्वारा विद्रोह किया जाए और उन्हें भारत से बाहर जाना पड़ जाए। इसलिए 1858 में फाइनली ब्रिटिश क्राउन ये डिसाइड करती है कि अब भारत का जो शासन होगा वो प्रत्यक्ष रूप से हमारे हाथों में होगा, और इसी वजह से आता है क्राउन, अ, इस टाइम पीरियड को हम क्राउन रूल बोलते हैं, और ये 1858 से 1947 तक का टाइम पीरियड है, ओके। अब हम एक एक करके इनके अंदर जो चीजें हैं, जो इनके अंदर एक्ट्स हैं, अ, अ, रेगुलेटिंग एक्ट्स हैं और इनके अंदर जो लॉज हैं, वो सभी चीजें हम देखेंगे, ओके। तो चलिए चलते हैं, यहां तक चीजें क्लियर हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज पे, ओके। अब देखिए हम सबसे पहले देखने वाले हैं कंपनी रूल। अब मैं यहां पे आपको सारी चीजें याद भी कराता जाऊंगा, सिर्फ मैं बताऊंगा नहीं। यहां से जो मेन इंपॉर्टेंट है आपको यहीं का यहीं याद भी होता जाएगा। सबसे जो प्रॉब्लम आती है याद करने में, वो प्रॉब्लम ये आती है कि जो कंपनी रूल के टाइम पीरियड्स हैं उनको कैसे याद रखें। तो मैं आपको बताता हूं कंपनी रूल में जितने टाइम पीरियड्स हैं वो कौन-कौन से टाइम पीरियड्स हैं मैं पहले आपको बता देता हूं। देखिए सबसे पहला है टोटल, मैं पहले आपको बता देता हूं ओवरऑल इसके अंदर जो आते हैं 1 2 3 4 5 6 7 और 8, टोटल 8 एक्ट्स या लॉज आप बोल सकते हो इसके अंदर हमें देखने को मिलते हैं। सबसे पहला जो है हमारा है वो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट है, 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट है।
1773 का रेगुलेटिंग एक्ट है। दूसरा है 1781 का अमेंडमेंट एक्ट, अमेंडमेंट एक्ट। उसके बाद है 1784 का Pitt's India act, Pitt's India act. उसके बाद है 1786 का, 1786 का एक्ट, 1786 का एक्ट, एक्ट ऑफ 1786, ओके। उसके बाद है 1793 का एक्ट, चार्टर एक्ट। उसके बाद है 1813, 1830 का चार्टर एक्ट। उसके बाद है 1833 का चार्टर एक्ट। उसके बाद है 1853 का चार्टर एक्ट। अब मैं बताता हूं आपको चीजें याद कैसे करनी है। तो देखिए याद करने का तरीका क्या है, तो याद करने का जो तरीका है वो बहुत ही सिंपल है। तरीका देखिए ये है कि सबसे पहले हमें इसका टाइमलाइन याद करना है। टाइमलाइन कैसे याद करना है मैं ये भी बताता हूं। देखिए ऐसे, सबसे पहले आपको याद करना है तिहत्तर इक्यासी चौरासी छियासी तिरानवे, ओके, तिहत्तर इक्यासी चौरासी छियासी तिरानवे तेरह तैंतीस तिरपन, ओके। तो कैसे आप याद कर सकते हो, देखिए तिहत्तर इक्यासी चौरासी छियासी तिरानवे तेरह तैंतीस तिरपन, मतलब सत्रह वालों को पहले आप अलग कर दीजिए। पहले आप यही याद रखिए कि टोटल इसके अंदर जो है वो आठ आपको एक्ट्स, रेगुलेटिंग एक्ट्स देखने को मिलते हैं, ओके। अब इस आ, मैं आपको बता देता हूं, कंपनी रूल में टोटल आपको आठ एक्ट देखने को मिलेंगे और जो क्राउन रूल है उसमें आपको सात मिलेंगे, ठीक है। एक्ट या लॉज आपको उसमें सात मिलेंगे। तो ओवरऑल हमारे कितने हैं, पंद्रह हैं, ओके। सात और आठ कितने हो जाते हैं, पंद्रह हो जाते हैं, आठ इसमें सात उसमें। तो ये पहले आप क्लियर कर लो, बहुत ही सिंपल है, आठ इसमें सात उसमें। उसके बाद इसमें जो आठ है, आपको दो चीजें ध्यान में रखनी है कि आठ वाले में जो छह हैं वो 17 से शुरू होते हैं और बाकी जो दो हैं वो 18 से शुरू होते हैं। ये चीजें क्लियर है। अब 17 वाले में आपको क्या याद रखना है, तिहत्तर इक्यासी चौरासी छियासी तिरानवे, नंबर की तरह आप याद कर सकते हो, तिहत्तर इक्यासी चौरासी छियासी तिरानवे। मोबाइल नंबर समझ सकते हो, किसी का मोबाइल नंबर है seven three eight one eight four eight six nine three, ठीक है। तो इससे क्या हो जाएगा, शुरू के पांच आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद जो 18 वाले हैं उनको तीन याद कर लेना है, तेरह तैंतीस तिरपन। देखिए तीनों ही रिजेंबल करते हैं, तेरह तैंतीस तिरपन, और क्योंकि चार्टर एक्ट है, चार्टर एक्ट को आप एक तरीके से और भी लिंक कर सकते हो कि जितने भी चार्टर एक्ट्स हैं वो बेसिकली 20 इयर्स के गैप पे आए हैं, 20 साल के गैप पे। तो आप इस तरीके से भी याद रख सकते हो, या आप तेरह तैंतीस तिरपन रिजेंबल कर रहा है ऐसे भी आप याद रख सकते हो, ओके। अब इसके बाद ये क्या है, रेगुलेटिंग एक्ट्स हैं, पिट्स इंडिया एक्ट है, एक्ट है, तो इसको भी आप याद रख सकते हो।
देखिए regulating amendment Pitt's act, charter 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 charter, ऐसे आप याद रख सकते हो, ठीक है। तो इसमें से कभी-कभी ये सवाल आ जाता है कि ओवरऑल कितने चार्टर एक्ट्स थे, तो अभी हम जब क्राउन रूल देख लेंगे तो उसको भी देख लेंगे। तो सबसे पहले जो याद करने का मेथड है वो आपको समझ में आया। सबसे पहले टाइमलाइन याद करना ही सबसे टफ होता है। तो जो टाइमलाइन है वो याद करने का तरीका क्या है, तिहत्तर इक्यासी चौरासी छियासी तिरानवे तेरह तैंतीस तिरपन, सिंपल, तिहत्तर इक्यासी चौरासी छियासी तिरानवे तेरह तैंतीस तिरपन, ओके। अब हम देखेंगे एक एक करके इन एक्ट्स के बारे में, ओके। तो सबसे पहले हम देखते हैं, इसे मैं इरेज कर देता हूं, ओके, इसे मैं इरेज कर देता हूं। तो हम सबसे पहले देखने वाले हैं 1773 का एक्ट। सबसे पहले हम देखने वाले हैं 1773। तो हम आ जाते हैं regulating act of 1773, regulating act of 1773। अब यहां से मैं इतनी छोटे शब्दों में और इतने कम सेंटेंसेस में आपको चीजें मैं समझाऊंगा कि आपको तुरंत चीजें क्लियर हो जाएंगी। इसलिए मैंने बोला था कि आप एक पेंसिल और कॉपी लेकर बैठिएगा ताकि आप इन चीजों को नोट करते रहें, ओके। तो अब देखिए रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 में क्या-क्या होता है। सबसे पहले क्या होता है, देखिए सबसे पहले जो इसमें होता है कि जो बंगाल होता है, ठीक है, बंगाल को, बंगाल के गवर्नर को, बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया जाता है। तो सबसे पहले क्या होता है, बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया जाता है। ये पहला काम होता है कि बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया जाता है, ठीक है, ये तो पहला काम था। उसके अलावा इसमें दूसरा काम क्या होता है, दूसरा काम ये होता है कि मद्रास, मद्रास और बॉम्बे, बॉम्बे, मद्रास और बॉम्बे की जो प्रेसिडेंसीज होती हैं, ठीक है, या गवर्नर जनरल्स होते हैं, उनको बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया जाता है, ठीक है। मद्रास और बॉम्बे के गवर्नर जनरल को बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया जाता है, दूसरा काम, ओके। उसके बाद तीसरी चीज यहां पे क्या होती है, तीसरी चीज होती है कोलकाता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना होती है, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ठीक है, ठीक है। क्या होता है, कोलकाता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना होती है। ये तीन पॉइंट समझ में आए। बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया जाता है, मद्रास और बॉम्बे की गवर्नर जनरल को बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया जाता है, ठीक है, और कोलकाता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना होती है, ठीक है। इतना आप नोट, नोट कर लीजिए, उसके बाद फिर आगे चलते हैं। दो पॉइंट्स इसमें और है। अब इसके बाद क्या होता है, नेक्स्ट, कंपनी के कर्मचारियों को क्या होता है, कंपनी के कर्मचारियों को फोर्थ पॉइंट, व्यापार, उपहार और रिश्वत, ये तीनों लेने से मना कर दिया जाता है। कंपनी के कम, कर्मचारियों को व्यापार रिलेटेड कोई भी रिश्वत या उपहार लेने से या कोई डायरेक्टली रिश्वत लेने से ये, ये सभी चीज़ों से मना कर दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट है। नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट है हमारा कि इसमें नियंत्रक, नियंत्रण बोर्ड, नियंत्रण, ओके, नियंत्रण बोर्ड की स्थापना होती है, नियंत्रण बोर्ड की स्थापना होती है, ठीक है। तो ये फाइव पॉइंट्स जो हैं वो इससे काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इसके। इसके अलावा मैं आपको एक चीज और बताना चाहूंगा कि आ, हमने इसमें क्या-क्या चीजें देखा, पहले मैं आपको ये रिमेंबर करा देता हूँ। सबसे पहले हमने देखा कि बंगाल के गवर्नर को बंगाल के गवर्नर जनरल बना दिया जाता है, ठीक है। मद्रास और बॉम्बे की प्रेसिडेंसीज को, प्रेसिडेंट मतलब कि गवर्नर को बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया जाता है, ओके। कोलकाता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना होती है, ठीक है। कंपनी, कंपनी के कर्मचारियों को व्यापार, उपहार और रिश्वत लेने से मना कर दिया जाता है, ओके। नेक्स्ट, नियंत्रण बोर्ड की स्थापना होती है, ओके। और एक चीज मैं और बताना चाहूंगा कि जब बंगाल के गवर्नर को बंगाल के गवर्नर जनरल बनाया जाता है तो ऐसे पहले जो गवर्नर, गवर्नर जनरल बनते हैं वो हैं लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग, ठीक है। लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग याद रखिएगा, ये भी जो फर्स्ट गवर्नर जनरल वो कौन है, लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग, ठीक है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये इस एक्ट से रिलेटेड सभी चीजें हो चुकी हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट एक्ट पे, ठीक है। नेक्स्ट जो है हमारा है 1781 का संशोधन अधिनियम, अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 1781। 1781 का संशोधन अधिनियम, संशोधन अधिनियम, अधिनियम। अब देखिए मैं आपको कुछ चीजें बताना चाहूंगा इससे रिलेटेड। 1781 का संशोधन अधिनियम, इस अधिनियम को क्यों लाया गया था? तो जो 1773 का एक्ट आया था उस एक्ट में जो कुछ गलतियां थी उन गलतियों को सुधारने के लिए, अमेंड करने के लिए इस अमेंडमेंट एक्ट को लाया गया। तो 1781 का संशोधन अधिनियम, अब इसमें देख लेते हैं इसमें क्या-क्या चीजें हुई है। तो सबसे पहले गवर्नर जनरल एंड काउंसिल को, गवर्नर General and council, governor general and council को सुप्रीम कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के जो सुप्रीम कोर्ट बना था ना 1773 में, उस सुप्रीम कोर्ट के क्षेत्राधिकार से बाहर कर दिया जाता है। सुप्रीम कोर्ट के अधिकार से बाहर कर दिया जाता है। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि ऐसा क्यों किया गया। तो देखिए क्या हुआ था, 1773 में एक सुप्रीम कोर्ट बनाया गया था। अब जैसा आपको पता है ब्रिटिशर्स जब भारत में आए थे उनका मकसद था सिर्फ और सिर्फ व्यापार करना और व्यापार करना, व्यापार से वो फिर आ गए एडमिनिस्ट्रेशन पे। लेकिन चाहे वो व्यापार कर रहे हो चाहे वो एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हो, उनका जो फाइनल मोटिव था वो था यहाँ से पैसा कमाना। ओके, अब पैसा कमाने के लिए वो कुछ भी करने के लिए रेडी थे, तो जिसकी वजह से वो भारतीयों को बहुत ज्यादा सताया तड़पाया करते थे। ओके, अब जब सताया करते थे, तड़-, तड़पाया करते थे, तो जो भारतीय थे वो सुप्रीम कोर्ट चले जाते थे आ, इनकी शिकायत लेकर कि ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स है। अब सुप्रीम कोर्ट को न चाहते हुए भी इन पे कुछ ना कुछ तो एक्शन लेना ही पड़ता था। तो इस प्रॉब्लम को अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये आ गई कि ब्रिटिशर्स ही सता रहे हैं और ब्रिटिशर्स के खिलाफ ही आ, केस हो रहा है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या किया गया कि गवर्नर जनरल, जो गवर्नर जनरल थी और गवर्नर जनरल की जो काउंसिल थी, मतलब जितने भी कर्मचारी थे, उन सभी को सुप्रीम कोर्ट के अधिकार से ही बाहर कर दिया गया। कहने का मतलब यह है कि जो गवर्नर जनरल होगा और जो गवर्नर जनरल की काउंसिल होगी वो कंपनी से रिलेटेड कोई भी अगर वर्क करेगी तो वो सुप्रीम कोर्ट के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत नहीं रहेगा, मतलब सुप्रीम कोर्ट कोई भी उस पर सुनवाई नहीं कर सकती है। ओके, ये तो था पहला काम। ओके, उसके बाद दूसरा क्या हुआ, कोलकाता के लोगों को, नेक्स्ट क्या हुआ कि जो कोलकाता के लोग थे, कोलकाता के लोगों को सुप्रीम कोर्ट के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत कर दिया गया। ठीक है, कोलकाता के लोगों को सुप्रीम कोर्ट के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत कर दिया गया। ठीक है, सेकंड काम ये हुआ। तीसरा, तीसरा और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो क्या हुआ, वो ये हुआ कि हिंदू पर्सनल लॉ, हिंदुओं के लिए Hindu, Hindu personal law, personal law और मुस्लिमों के लिए मुस्लिम पर्सनल लॉ लाया गया। मुस्लिम पर्सनल लॉ लाया गया। तो हिंदुओं के लिए हिंदू पर्सनल लॉ और मुस्लिमों के लिए मुस्लिम पर्सनल लॉ लाया गया। तीसरा काम ये हुआ। ओके, आप इसे नोट कर लीजिए, फिर मैं इरेज करता हूं, आगे चलता हूं। ओके, चलते हैं नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट पे। नेक्स्ट हमारा फोर्थ पॉइंट है नेक्स्ट हमारा फोर्थ पॉइंट है प्रोविंशियल कोर्ट्स की अपील। एक मिनट, नेक्स्ट जो हमारा फोर्थ पॉइंट है वो है ये है कि प्रोविंशियल, प्रोविंशियल कोर्ट्स की अपील जो है वो कोर्ट्स की अपील, प्रोविंस, प्रोविंशियल कोर्ट की अपील अब सुप्रीम कोर्ट में न दायर होकर कहां दायर होगी? गवर्नर जनरल इन काउंसिल के यहां, गवर्नर जनरल के यहां, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज क्या की गई कि जो प्रोविंशियल कोर्ट की भी अपील होगी वो भी कहां जाएगी? गवर्नर जनरल एंड काउंसिल के पास जाएगी, सुप्रीम कोर्ट में दायर नहीं होगी। ये फोर इंपॉर्टेंट कुछ एक्ट्स हैं इससे रिलेटेड। ओके, आप इस चीज से परेशान रहिएगा, आ, मतलब इस चीज से परेशान मत होइएगा कि बहुत ही कम है, ऐसा कुछ नहीं है। इस इस एक्ट में और इसमें जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें थी वो सब कुछ मैंने कवर किया है, ठीक है, ओके। और हो सकता है एक दो पॉइंट्स ऐसे हो, ठीक है, जो उतनी इंपॉर्टेंट ना हो तो उसे मैंने मिस किया है। खैर जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपको समझ में आएगा क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त कि सभी कुछ आपका कवर हो रहा है, ठीक है, कोई ऐसी चीज है नहीं जो बची हुई है, ओके, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट हमारा है 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट, ठीक है, 1784 का Pitt's India Act, Pitt's India Act, okay, 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट। अब इसमें कुछ <clears throat> बहुत कुछ खास नहीं हुआ। इसमें तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये हुई कि बीओसी और सीओडी की स्थापना की गई। अब ये बीओसी सीओडी क्या है? देखिए बीओसी का मतलब होता है बोर्ड ऑफ कंट्रोल और सीओडी का मतलब होता है court of directors. Okay, board of control और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स की स्थापना की गई। अब इनका काम क्या था? सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल थे उनका काम था व्यापारिक, व्यापारिक मामलों को देखने के लिए, जो व्यापारिक मामले थे वो बोर्ड ऑफ कंट्रोल को दे दिया गया। उसके अलावा जो राजनैतिक, जो राजनैतिक मामले थे वो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को देखने के लिए बोल दिया गया। तो ये था इस, अ, 1784 के पिट्स इंडिया एक्ट का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट। इसके बाद एक चीज आप और देख सकते हो, इस एक्ट, इस एक्ट में सबसे पहले कंपनी के अधीन क्षेत्र को, सबसे पहले कंपनी एक मिनट, सबसे पहले कंपनी के अधीन क्षेत्र को क्या कहा गया? ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र कहा गया, ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र कहा गया। ओके, तो इस एक्ट के यही दो मेन इंपॉर्टेंट चीजें थी। क्लियर है? अब चलते हैं नेक्स्ट एक्ट की तरफ। नेक्स्ट है हमारा act of 1786। Okay, act of 1786, ये है हमारा फोर्थ एक्ट, एक्ट ऑफ 1786। अब देखिए इसमें क्या क्या हुआ है, एक्ट ऑफ 1786 में क्या क्या हुआ है। तो देखिए सबसे पहले पहला चीज यहाँ पे क्या हुआ है कि लॉर्ड can, Lord Cornwallis को, ठीक है, किसे? लॉर्ड कॉर्नवालिस को, लॉर्ड कॉर्नवालिस को बंगाल का गवर्नर जनरल, लॉर्ड कॉर्नवालिस को बंगाल का गवर्नर जनरल बनाया गया। ठीक है, उसके बाद सेकंड पॉइंट क्या है? सेकंड पॉइंट भी इस इन्हीं से रिलेटेड है। सेकंड पॉइंट क्या है कि जब लॉर्ड कॉर्नवालिस को बंगाल का गवर्नर जनरल बनाने के लिए इनके पास प्रस्ताव ले, आ, ले जाया गया था, तो इन्होंने दो शर्तें रखी थी। <clears throat> इन्होंने अपनी दो शर्तें रखी थी। पहला शर्त ये रखा था कि ये जो है इनको ये राइट हो कि ये अपनी काउंसिल की डिसीजंस को सरपास कर सकें। ठीक है, इनके पास ये राइट हो कि ये अपने काउंसिल की डिसीजन को, मतलब काउंसिल के द्वारा ये बंधे ना रहे, ठीक है, ये काउंसिल के डिसीजंस को सरपास कर सकें या डिक्लाइन करने की पावर होनी चाहिए। ठीक है, तो पहली चीज थी, तो इन्हें ये दी गई। दूसरी चीज ये थी कि post of commander in chief, इन्हें क्या चाहिए था? Post of commander in chief, commander in chief का पोस्ट चाहिए था, तो ये भी इन्हें दे दिया गया। ओके, तो ये दो इंपॉर्टेंट चीजें थी जो इस एक्ट के द्वारा हुई। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट, इस एक्ट में इतना ही था। अब हम चलते हैं नेक्स्ट एक्ट की तरफ। ठीक है, नेक्स्ट जो हमारा एक्ट है वो है 1793 का, 17, पहले मैं लिख देता हूं, ये हमारा फिफ्थ है। ओके, ये हमारा 1793 का चार्टर एक्ट, चार्टर एक्ट 1793 का चार्टर एक्ट। अब देखिए इसमें क्या-क्या चीजें हुई हैं। इसमें सबसे पहले जो लॉर्ड कॉर्नवालिस को पावर्स दी गई थी कि वो आ, स्पेशल कंडीशंस में अपने काउंसिल की डिसीजन को डिक्लाइन या सरपास कर सक, आ, सरपास कर सकते हैं, वो सारी पावर्स को आगे के गवर्नर जनरल तक बढ़ा दी गई। वो सारी पावर्स को आगे के गवर्नर जनरल तक बढ़ा दी गई। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्या हुआ, ट्रेड मोनोपोली, ट्रेड मोनोपोली को 20 सालों के लिए बढ़ा दिया गया। ठीक है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी की ट्रेड मोनोपोली थी उसे आगे अगेन 20 सालों के लिए बढ़ा दिया गया। ओके, तो ये दो मेन चीजें थी जो इस एक्ट के थ्रू हुई। ओके, ये सभी चीजें आप नोट करते चलिएगा, आपके रिवीजन में बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। ओके, और मैं एक चीज और बताना चाहूंगा कि अगर आप चाहते हो कि इस पे एक बिल्कुल डिटेल हम आ, लेक्चर लाएं तो वो भी हम ला देंगे अगर आप डिमांड करोगे तो। ये आ, रिवीजन के प्रोस्पेक्टिव से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस सभी चीजों को आप नोट करते चलिएगा। ठीक है, तो इसमें क्या क्या हुआ, दो चीजें हुई। लॉर्ड कॉर्नवालिस को जो पावर्स दी गई थी वो पावर्स आगे के गवर्नर जनरल तक बढ़ा दी गई। दूसरा, जो इस British British East India Company की ट्रेड मोनोपोली थी वो आगे 20 सालों तक बढ़ा दी गई। ओके, तो ये दो चीजें हुई। उसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं सिक्स नंबर। नेक्स्ट नेक्स्ट जो हमारा एक्ट है वो है सिक्स्थ चार्टर एक्ट ऑफ 1813। ठीक है, 1813 का चार्टर एक्ट। अब इसमें देखिए क्या क्या हुआ 1813 के चार्टर एक्ट में। 1813 के चार्टर एक्ट में ईस्ट इंडिया कंपनी का जो मोनोपोली था, मोनोपोली था ट्रेड पे, उसे खत्म कर दिया गया। उसे क्या कर दिया गया, खत्म कर दिया गया, लेकिन पूरी तरीके से खत्म नहीं किया गया। अभी भी इसके पास राइट्स थे कि ये किस किस चीजों में ट्रेड कर सकती थी। तो ट्रेड विथ चाइना, ये अभी भी चाइना के साथ ट्रेड कर सकती थी British East India Company. Okay, उसके साथ साथ ट्रेड इन टी, मतलब ये चाइना और टी, ये दो चीजों, मतलब चाय पत्ती और चाइना, दो चीजों के साथ ये ट्रेड कर सकती थी, मतलब चीन के साथ ट्रेड कर सकती थी और भारत में चाय पत्ती का जो व्यापार था उसे अभी तक ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को करने दिया गया। ठीक है, तो ये जो चीज थी ये थी इसकी, ये इस एक्ट की पहले चीज थी। उसके अलावा जो इस एक्ट में सबसे इंपॉर्टेंट दूसरी चीज हुई है वो ये हुई है कि क्रिश्चियन क्रिश्चियन मिशनरीज को <clears throat> भारत भेजा गया। <clears throat> क्रिश्चियन मिशनरीज को भारत भेजा गया, ठीक है, किस लिए? वेस्टर्न एजुकेशन को, वेस्टर्न एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए। क्या किया गया? वेस्टर्न एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए क्रिश्चियन मिशनरीज को भारत भेजा गया। अब इसके कुछ बैड इंपैक्ट भी हुए, कुछ गुड इंपैक्ट भी हुए, ठीक है। तो इसके जो बैड इंपैक्ट ये, ये हुए कि क्रिश्चियन मिशनरीज के भारत आने से क्या हुआ कि हमारा जो यहाँ का नेटिव, मतलब कि जो लोकल एजुकेशन का जरिया था या जैसे हम एजुकेशन पहले लेते थे उसमें कमी आई, ठीक है, मतलब जो गुरुकुल वाला सिस्टम चलता था उसमें कमी आई। इस, आ, इसका जो सबसे बड़ा बेनिफिट क्या हुआ? बेनिफिट ये हुआ कि वेस्टर्न एजुकेशन से हम जुड़े, मतलब वेस्टर्न एजुकेशन के बारे में हमें कोई नॉलेज नहीं था, जिसकी वजह से हम ब्रिटिशर्स की चाल को, ब्रिटिशर्स की चीज़ों को जो हमारी जनता थी वो इतनी बेटर तरीके से समझ नहीं पाती थी। तो वेस्टर्न एजुकेशन की वजह से लोग इन सब चीज़ों को समझने लगे। तो इसके कुछ निगेटिव पॉइंट्स भी हुए, इसके कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स भी हुए। तो क्रिश्चियन मिशनरीज को भारत में लाया गया लोगों को क्या करने के लिए, प्रभुत्व बनाने के लिए, लोगों में एजुकेशन बढ़ाने के लिए, वेस्टर्न एजुकेशन को इन्फ्लुएंस करने के लिए। तो ये चीजें हुई। उसके साथ साथ लोगों पे टैक्स इंपोज किया गया, एक इसमें पॉइंट और है, ठीक है, आप इसको भी नोट कर सकते हो कि लोगों के ऊपर टैक्स इंपोज किया गया और ज्यादा टैक्स बढ़ाया गया, और टैक्स न देने पर उन्हें, उन्हें आ, सजा देने और मारने पीटने की बात भी इसमें की गई। ओके, तो ये था हमारा नेक्स्ट सिक्स्थ चार्टर एक्ट। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पे, charter act of 1833, seventh charter act of seventh charter act of 1833। Okay, अब हम चलते हैं चार्टर एक्ट ऑफ 1833 पे। अब देखिए इसमें क्या-क्या चीजें हुई, तो ये एक काफी इंपॉर्टेंट एक्ट है, इसे ध्यान से देखिएगा इसमें क्या-क्या चीजें हुई। तो इसमें सबसे पहले जो हुआ, आ, सबसे पहले, सबसे पहली चीज जो हुई वो ये थी कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को, ठीक है, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया गया। क्या किया गया? गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया गया। सबसे पहला काम ये हुआ। और ऐसे पहले गवर्नर जनरल थे Lord William Bentinck, Lord William Bentinck, ठीक है, ये पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे। ओके, ये था हमारा पहला पॉइंट। दूसरा क्या चीज हुई, बॉम्बे, बॉम्बे और मद्रास, बॉम्बे और मद्रास की जो लेजिस्लेटिव पावर्स थी, लेजिस्लेटिव पावर्स जो थी बॉम्बे और मद्रास की जो लेजिस्लेटिव पावर्स थी उन्हें खत्म कर दिया गया। मतलब बॉम्बे और मद्रास के पास <clears throat> जो भी लेजिस्लेटिव पावर्स थी उन्हें खत्म कर दिया गया। ओके, सेकंड पॉइंट ये था। अब उसके साथ साथ ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वो अब सिर्फ एक कमर्शियल बॉडी बनकर रह गई। ठीक है, सॉरी, जो ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वो एक सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बन के रह गई, जो कमर्शियल पार्ट था वो उनसे छीन लिया गया। अब वो सिर्फ क्या रहेगी, एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बन के रह गई, सिर्फ एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बनकर रह गई। ठीक है, जो कमर्शियल सेक्शन था वो उनसे छीन लिया गया, मतलब एक तरीके से इनकी जो मोनोपोली थी उसे खत्म कर दिया गया। ठीक है, अब केवल ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी थी, कमर्शियल बॉडी नहीं थी। ठीक है, ये भी एक इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट था। इसके बाद इसमें एक और चीज हुई है जो मैं आपको बता देता हूं। इसके साथ साथ इसमें एक और चीज हुई है, सिविल सर्विसेज, सिविल सर्विसेज को शुरुआत करने की बात की गई लेकिन ये सक्सेसफुल नहीं हो पाया। ठीक है, शुरुआत करने की बात तो की गई लेकिन ये सक्सेसफुल नहीं हो पाया क्योंकि जो ब्रिटिश के कर्मचारी थे, मतलब जो ब्रिटिशर्स लोग थे, उन्होंने इस पे विद्रोह किया कि अगर इंडियंस को इतना ज़्यादा पार्टिसिपेशन दिया जाएगा सभी चीज़ों में तो हमें प्रॉब्लम हो सकती है और वो हम उनके ऊपर इतना ज़्यादा जुल्म वगैरह भी नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए इस वक्त तो ये फ्लॉप हो गई। प्रयास किया गया था लेकिन इस ये चीज़ जो है वो फ्लॉप हो गया। ओके, तो ये थे कुछ इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब चलते हैं नेक्स्ट एक्ट पे। नेक्स्ट और लास्ट एक्ट जो है हमारा उस पे चलते हैं। एक इसमें से और मैं आपको पॉइंट बताना चाहता हूं, उसे भी आप नोट कर लीजिएगा कि laws, laws made under previous acts, ठीक है, laws made under previous acts मतलब प्रीवियस एक्ट्स के एक्ट्स में, मतलब प्रीवियस एक्ट्स में जितने भी लॉज बने थे, ठीक है, प्रीवियस एक्ट्स में जितने भी लॉज बने थे उन्हें रेगुलेशंस कहा गया। कहा गया कि अब उन्हें क्या बोला जाएगा, रेगुलेशंस बोला जाएगा। जबकि laws made under this act, इस एक्ट के द्वारा जितने भी लॉज बनेंगे उनको क्या बोला जाएगा, एक्ट बोला जाएगा। तो ये भी ध्यान दीजिएगा कि laws made under previous act, जितने भी प्रीवियस एक्ट में लॉज बने उन्हें रेगुलेशंस बोला जाएगा और जितने भी करंट एक्ट के द्वारा लॉज बनेंगे उन्हें एक्ट बोला जाएगा। ठीक है, तो ये था इसका एक और पॉइंट। ओके, चलते हैं नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट की तरफ, तो लास्ट जो हमारा पॉइंट है वो ये है एक मिनट, लास्ट पॉइंट जो है हमारा 8, charter act of, charter act of 1853, 1853 का charter act, okay, charter act of 1853। अब देखते हैं इसमें क्या-क्या चीजें हुई हैं। तो सबसे पहले separate legislative, legislative and executive functions of governor general council. Separate, separate legislative and executive functions of governor general council, मतलब, अ, गवर्नर जनरल काउंसिल की लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव फंक्शंस को अलग-अलग कर दिया गया। ठीक है, गवर्नर जनरल काउंसिल की लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव फंक्शंस को अलग-अलग कर दिया गया। ठीक है, दूसरा क्या हुआ, सेकंड चीज क्या हुआ, मिनी पार्लियामेंट। मिनी पार्लियामेंट का मतलब क्या है ये भी बताता हूं। मिनी पार्लियामेंट का मतलब क्या है, देखिए जैसा कि रिसेंट में क्या होता है, आज के टाइम पे क्या होता है कि हमारा एक पार्लियामेंट है, ठीक है, पार्लियामेंट में लोकसभा है, राज्य, राज्यसभा है, ठीक है, वहीं पे लॉ मेकिंग वर्क होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसा कि हम इस पॉइंट में देख रहे हैं कि लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव मतलब कि विधायिका कार्यपालिका को दोनों को बांट दिया गया, अलग-अलग कर दिया गया। तो अलग-अलग करने का मतलब क्या है कि दोनों के फंक्शन अलग-अलग हो गए। तो ये एज अ पार्लियामेंट वर्क हो रहा है, ठीक है, एज ए पार्लियामेंट लेवल। पहले क्या था कि सभी, अ, जो गवर्नर जनरल के काउंसिल थी वो सभी कामों को देखती थी, लेकिन अब, अब वर्क को सेपरेट किया जा रहा है, काम को बांटा जा रहा है, तो ये पार्लियामेंट का रूप ले रहा है, इसलिए इसे मिनी पार्लियामेंट भी कहा गया। ओके, ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट जो है ये भी एक ध्यान देने वाली पॉइंट है। नेक्स्ट पॉइंट जो है civil servants, again again civil servants, जिसे हम मैकेले कमेटी, सिविल सर्वेंट्स के लिए कमेटी बनाई गई, जिसे हम मैकेले कमेटी, मैकेले कमेटी के नाम से जानते हैं, कमेटी बनाई गई, मैकेले कमेटी के नाम से इसे हम जानते हैं। सिविल सर्वेंट्स के लिए अगेन एक कमेटी बैठाई गई। ओके, ये काम हुआ। उसके अलावा एक इसमें और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उसे भी मैं नोट कर देता हूं यहीं पे। एक और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि local, local representation, representation in the Indian Legislative Council of the six new legislative members of Governor General Council, 4 from Madras, Bombay, Bengal and Agra, Bengal and Agra. कहने का मतलब क्या है कि local representation in the Indian Legislative Council of the six new legislative members of Governor General Council, four Madras, Bombay, Bengal and Agra. कहने का मतलब यह है कि पहली बार, ठीक है, पहली बार गवर्नर जनरल की काउंसिल में लोकल रिप्रेजेंटेशन का लाने का प्रयास किया गया, ठीक है। पहली बार गवर्नर जनरल काउंसिल में लोकल रिप्रेजेंटेशन को लाने की, लाने का प्रयास किया गया। ओके, तो ये थे इन एक्ट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें। तो यहाँ पे सारे जो हमारे, अ, कंपनी रूल, कंपनी रूल के अंतर्गत जितने भी एक्ट्स थे, ठीक है, वो सारे ही एक्ट हम देख चुके हैं, ठीक है। अब हम देखने वाले हैं क्राउन रूल से, क्राउन रूल के टाइम पे और क्राउन रूल से रिलेटेड सारे ही एक्ट्स हम देखने वाले हैं। ओके, तो अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट क्राउन रूल पे। Crown rule, crown rule, crown rule का जो हमारा टाइम पीरियड है वो है 1858 से लेकर 1947, ठीक है। तो 1858 से 1947, सबसे पहले मैं इसे भी आपको याद करने का तरीका बता देता हूं। सबसे पहले मैं बता देता हूं कि इसमें जितने एक्ट्स या लॉज हैं कितने हैं, जैसा मैं पहले बता रखा हूं इसमें 7 हैं, 5, 6 एंड 7। ओके, पहला जो हमारा है governor, government of, government of India act 1858, पहला है government of India act 1858। Second है India councils act of 1861। Third है Indian councils act of 1892। Okay, fourth है India, Indian councils act of 1909, ठीक है। फिफ्थ है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, ठीक है। सिक्स्थ है government of India act 1935। Seventh है Indian independence, independence act of 1947। Okay, तो टोटल 7 एक्ट्स हैं इसमें, ठीक है। सबसे पहला है government of India act, government of India act 1858। दूसरा है, अ, Indian council act, Indian, Indian councils act of 1861, ठीक है। तीसरा है इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1892। चौथा है इंडियन काउंसिल्स एक्ट ऑफ 1909। अ, पांचवा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 और छठवां है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 और सातवां है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1947। ओके, अब आ, आपको मैं इसे याद करने का तरीका बता देता हूं। जैसा हम प्रीवियस टाइम पे याद कर रहे थे वैसे ही अभी भी याद करेंगे। वहां पे हम क्या देख रहे थे कि वहां पे हम देख रहे थे कि हमारा 17 और 18 का कॉन्सेप्ट चल रहा था, मतलब 17 में था और 18 में था। यहां हमारा 18 और 19 में चलेगा। ओके, सबसे पहले हम क्या याद करेंगे तो देखिए अट्ठावन इकसठ बानवे, अट्ठावन इकसठ, अट्ठावन इकसठ बानवे, ठीक है, अट्ठावन इकसठ बानवे, तीन ये हो गए, अट्ठावन इकसठ बानवे। उसके बाद उन्नीस जीरो नौ, उन्नीस, उन्नीस में आप कैसे याद रख सकते हो, जीरो नौ उन्नीस, जीरो नौ उन्नीस पैंतीस सैतालीस, जीरो नौ उन्नीस पैंतीस सैतालीस, जीरो नौ उन्नीस पैंतीस सैतालीस। ओके, अट्ठावन इकसठ बानवे, जीरो नौ उन्नीस पैंतीस सैतालीस, इस तरीके से आप इसे याद रख सकते हो। ओके, अब एक एक करके इनके भी हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो हमारा है वो आ जाएगा, सबसे पहला जो हमारा एक्ट है वो है government of India act, government of India act 1858। सबसे पहला है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858। अब इस एक्ट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीजें देख लेते हैं। सबसे पहले इसमें क्या होता है, ईस्ट इंडिया कंपनी समाप्त हो जाती है। ईस्ट इंडिया कंपनी को समाप्त कर दिया जाता है। कहने का मतलब क्या है, जैसा मैंने आपको बताया था कि अठारह सौ सत्तावन में एक विद्रोह होता है। अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति होती है वो बहुत ही पावरफुल क्रांति होती है। अगर वो क्रांति सक्सेसफुल हो जाती, अगर वो क्रांति सफल हो जाती तो हम अठारह सौ सत्तावन में ही आजाद हो गए होते, ठीक है। तो कुछ कारणों की वजह से वो क्रांति सफल नहीं हो पाती है, जिसमें कुछ महत्वपूर्ण कारण हैं, जैसे कि एक प्रॉपर प्लानिंग का ना होना, ठीक है, प्रॉपर प्लानिंग का ना होना। दूसरा इसमें सबसे इंपॉर्टेंट कारण है कि जो भारत के सभी लोग हैं, जो बड़े मतलब कई सारे राजा हैं, उन सभी लोगों का एकजुट ना होना, मतलब सभी का एक साथ सहयोग ना देना, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एक ये भी कारण है। तो इन कुछ कारणों की वजह से ये जो क्रांति थी ये सक्सेसफुल नहीं हो पाई। खैर, इतनी बड़ी ये क्रांति थी कि इस क्रांति क्रांति की वजह से जो ब्रिटिश क्राउन थी वो डर गई। उनको ये लगा कि अब जो कंपनी का शासन है वो डायरेक्टली मुझे अपने हाथों में लेना होगा, वरना क्या होगा कि भारत में हम ज्यादा समय तक टिक नहीं पाएंगे। तो यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी को समाप्त कर दिया गया और जो शासन था वो डायरेक्टली महारानी विक्टोरिया के, महारानी विक्टोरिया के हाथों में चला गया। ओके, तो ईस्ट इंडिया कंपनी को समाप्त कर दिया गया और शासन डायरेक्टली ब्रिटिश क्राउन के हाथों में चला गया। तो यहां से अब जो भी आप एक्ट वगैरह देखोगे वो सब डायरेक्टली क्राउन के द्वारा पास किए जा रहे हैं, मतलब वहां से आ रहे हैं, मतलब ब्रिटेन से पास आउट हो रहे हैं। इसके पहले क्या था, यहीं पे भारत में ही जो गवर्नर जनरल था, गवर्नर जनरल काउंसिल थे, वही कानून और एक्ट बना रहे थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। ओके, तो ये इसका एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था। उसके बाद जो सेकंड पॉइंट है, जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया था, ठीक है, इससे पहले क्या था, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया था। गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को दो भागों में तोड़ दिया गया। कहने का मतलब क्या है, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की पोस्ट को हटा दिया गया, उसकी जगह दो नए पोस्ट लाए गए, जो था वाइसराय, ठीक है, वाइसरॉय, एक पोस्ट था वाइसरॉय, ठीक है, और दूसरा जो था वो था सेक्रेटरी, सेक्रेटरी, ठीक है। गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की जगह दो नए पोस्ट लाए गए हैं, पहला था वाइसराय और दूसरा था सेक्रेटरी। ओके, अब हम ये जान लेते हैं पहले वाइसराय कौन थे, तो वो थे लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग पहले वाइसराय जो है वो कौन थे, वाइसराय लॉर्ड कैनिंग थे, ठीक है। और secretary of states for India जो सेकंड जो था वो था secretary of states for India. तो ये दो भागों में तोड़ दिया गया गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को, एक वाइसराय और एक सेक्रेटरी में। और पहले वाइसराय जो थे वो लॉर्ड लॉर्ड कैनिंग थे। कहने का मतलब ये इसी पोस्ट को इन दो पोस्ट में चेंज कर दिया गया, ठीक है। तो ये इसका सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट था। तीसरा जो इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है, एक 15 मेंबर्स की काउंसिल बनाई गई टू असिस्ट हिम, इन्हें असिस्ट करने के लिए, इन्हें असिस्ट करने के लिए 15 मेंबर्स की काउंसिल बनाई गई। ओके, ये था हमारा तीसरा पॉइंट। नेक्स्ट जो हमारा इसमें एक और पॉइंट है वो ये है, नेक्स्ट पॉइंट ये है कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को खत्म कर दिया गया। बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को क्या किया गया? खत्म कर दिया गया। ओके, अब हम चलते हैं, इसमें इतने ही पॉइंट्स थे। अब हम चलते हैं सेकंड एक्ट की तरफ। जो हमारा सेकंड एक्ट है वो है Indian council act, Indian council act of 1861, Indian councils act of 1861। Okay, अब हम इसके कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले इसमें क्या किया गया, लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग का मतलब क्या है? वाइसरॉय। वाइसराय, वाइसरॉय के काउंसिल में, वाइसरॉय के काउंसिल में, परिषद में आप कह सकते हो, वाइसरॉय के परिषद में सबसे पहले कुछ भारतीयों को अधिकार दिया गया आने का। ठीक है, सबसे पहले कुछ भारतीयों को वाइसरॉय की काउंसिल में आने का अधिकार दिया गया। ठीक है, तो ये एक बड़ी बात थी। और कौन-कौन वो भारतीय थे, ये बहुत बड़ी बात है। तो कौन-कौन थे वो? तो राजा ऑफ बनारस, महाराजा ऑफ पटियाला और सर दिनकर राव। ठीक है, कौन-कौन थे? Raja of Banaras, okay, next Maharaja of Patiala and sir Dinkar Rao, sir Dinkar Rao. Okay, तो ये तीन भारतीय थे जिनको वायसराय की काउंसिल में अधिकार, काउंसिल में अधिकार दिया गया। ठीक है, तो ये था हमारा सेकंड पॉइंट। ओके, सॉरी, इसका फर्स्ट पॉइंट था। सेकंड पॉइंट है डिसेंट्रलाइजेशन की प्रक्रिया चालू हुई, डिसेंट्रलाइजेशन की। अब डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या है? विकेंद्रीयकरण। विकेंद्रीयकरण का मतलब क्या है कि पहले जो था वो सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसी आ गई थी। सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसी का मतलब क्या है? आपने देखा सबसे पहले क्या था, गवर्नर जनरल था। गवर्नर जनरल को क्या बनाया गया, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया गया। पहले सबसे पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाया गया, बंगाल बनाया गया। उसके बाद गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया गया। मतलब क्या किया जा रहा है कि सेंट्रल, सेंट्रलाइजेशन हो रहा है, केंद्रीयकरण हो रहा है, मतलब कि शक्ति को एक जगह संगठित किया जा रहा है। ठीक है, उसके बाद आपने देखा कि आ, सभी जो पावर्स थी वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पास थी, उनको सुप्रीम कोर्ट के क्षेत्राधिकार से भी बाहर कर दिया गया। तो यहाँ पे सेंट्रलाइजेशन हो रहा था, केंद्रीयकरण हो रहा था। लेकिन अब यहाँ पे अगेन क्या हो रहा है, डिसेंट्रलाइजेशन हो रहा है, विकेंद्रीयकरण हो रहा है, मतलब अब दोबारा से शक्तियों को बांटा जा रहा है। ठीक है, मतलब आ, छोटे लेवल पे भी लोगों को शक्तियां प्रोवाइड की जा रही, ब्रिटिशर्स को की जा रही है एक्चुअली वर्क करने के लिए। ठीक है, तो ये था इसके अंदर। नेक्स्ट है हमारा नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट है इसी के अंदर, ठीक है, सेकंड के अंदर new legislative council Bengal, North West Punjab, ठीक है। तो अब देखिए क्या किया जाता है कि न्यू लेजिस्लेटिव काउंसिल, नई लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाई जाती है किसके लिए? बंगाल, नॉर्थ वेस्ट प्रोविंसेस और पंजाब के लिए। बंगाल, नॉर्थ वेस्ट प्रोविंसेस और पंजाब के लिए न्यू लेजिस्लेटिव काउंसिल का भी फॉर्मेशन किया जाता है, ठीक है, इसके थ्रू। इसके अलावा लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग जो है वो एक सिस्टम लाते हैं जिसे बोलते हैं पोर्टफोलियो सिस्टम। पोर्टफोलियो सिस्टम जो है वो भी इसी में आता है, ठीक है। पोर्टफोलियो सिस्टम जो है वो भी इसी के अंतर्गत आता है, ठीक है, पोर्टफोलियो सिस्टम। एक और पॉइंट है इसमें, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक और इसमें जो आप इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका वो है पोर्टफोलियो सिस्टम के बाद ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, ऑर्डिनेंसेस, अध्यादेश, जो आप रिसेंट के संविधान में पढ़ते हो, ऑर्डिनेंसेस जारी करने की जो राइट है, अध्यादेश जारी करने का जो अधिकार है ऑर्डिनेंसेस का, वो भी आपको इसी एक्ट में दिखाई देगा, ठीक है। इस एक्ट में ऑर्डिनेंसेस जो है, ऑर्डिनेंसेस रिलेटेड राइट जो है वो सबसे पहले इसी एक्ट में आते हैं, ओके। तो ये थे कुछ इस एक्ट से इंपॉर्टेंट चीजें। अब चलते हैं नेक्स्ट एक्ट की तरफ। नेक्स्ट थर्ड एक्ट, थर्ड जो है Indian Councils Act, Indian Councils Act of 1892, Indian Council Acts of Councils Act of 1892। इसमें जो एक सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज होती है वो है बजट, ठीक है, बजट आता है, ठीक है। मतलब कहने का सेंस क्या है कि बजट पेश किया जाता है, ठीक है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। आज के टाइम पे आप जानते ही हैं कि बजट का कितना ज्यादा महत्व है और बजट का कितना बड़ा इंपैक्ट पड़ता है हमारी कंट्री के ऊपर ऊपर। तो बजट जो है वो सबसे पहले पेश करने का जो प्रावधान था वो यहीं से शुरू होता है, ठीक है, यहीं से शुरू हुआ था। तो ये इसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। अब चलते हैं इसके बाद नेक्स्ट पे, नेक्स्ट फोर।
फोर्थ पॉइंट जो है वो क्या है, Indian council act, Indian councils act of 1909, of 1909, ठीक है। इसे मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म भी बोला जाता है, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म भी बोला जाता है, ठीक है। इसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो देख लेते हैं। मेंबर्स इन सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल, जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में मेंबर्स थे उनकी संख्या 16 से बढ़ाकर 60 कर दी जाती है। ओके, सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो मेंबर्स थे उनकी संख्या 16 से बढ़ाकर 60 कर दी जाती है। उसके बाद सेकंड है first, first Indian to join viceroy executive council Satyendra Nath Sinha. तो ये पहले ऐसे भारतीय होते हैं, ठीक है, जो वायसराय की एग्जीक्यूटिव, एग्जीक्यूटिव काउंसिल में, ठीक है, जाते हैं। तो वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में जाने वाले ये सबसे पहले भारतीय होते हैं, ठीक है, भारतीय थे। तो ये थे इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। अब हम देखते हैं इससे रिलेटेड कुछ और पॉइंट्स, ठीक है। तो अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारा इसमें, जो नेक्स्ट है communal electorate, communal electorate, communal electorate, ठीक है। अब ये कम्युनल इलेक्टोरेट क्या है, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। बहुत इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इसका बहुत बड़ा योगदान रहा है भारतीयों को तोड़ने में, कम्युनल इलेक्टोरेट, ठीक है। कम्युनल इलेक्टोरेट के द्वारा क्या होता है, इसमें मुस्लिम मेंबर्स मुस्लिम वोटर, कहने का सेंस ये, इसमें ये सिस्टम लाया जाता है कि मुस्लिम मेंबर को मुस्लिम वोटर ही वोट दे सकता है, ठीक है। ये सिस्टम ला दिया जाता है कि मुस्लिम, अगर कोई मुस्लिम मेंबर है, मुस्लिम मेंबर तो मुस्लिम वोटर, मुस्लिम वोटर, ये वाला कॉन्सेप्ट जो है ये ला दिया जाता है, ठीक है। ये था इसका पॉइंट। ओके, अब इस, इसमें एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उससे देख लीजिए, सेपरेट।
Separate representation, separate representation ला दिया जाता है। सेपरेट रिप्रेजेंटेशन किसके लिए लाया जाता है? तो सेपरेट रिप्रेजेंटेशन जो है वो कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट या कॉर्पोरेशंस, कॉर्पोरेशन, चैम्बर्स और यूनिवर्सिटीज के लिए सेपरेट रिप्रेजेंटेशन लाने की भी व्यवस्था कर दी जाती है, ठीक है। और सेपरेट रिप्रेजेंटेशन का मतलब क्या है? अलग से रिप्रेजेंटेशन प्रस्तुत करना, मतलब जिनके पास ज्यादा पैसा था या बड़े-बड़े लोग थे उनके लिए वोटिंग में अलग से रिप्रेजेंटेशन होगा, ठीक है। कहने का मतलब ये आज के हिसाब से ऐसा कुछ कि जो बड़े लोग हैं जिनके पास ज्यादा पैसा है उनको हम वोटिंग में ज्यादा राइट्स दे दें, जो लोग गरीब हैं उनको कम राइट्स दे दें। तो यही है सेपरेट रिप्रेजेंटेशन, मतलब रिप्रेजेंटेशन अलग-अलग तरीके से देना, ओके। तो ये थे कुछ इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब चलते हैं नेक्स्ट एक्ट पे। नेक्स्ट जो हमारा एक्ट है, अच्छा मैं एक चीज आपसे और बताना चाहूंगा कि इस पूरे लेक्चर का, ठीक है, नोट्स अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट में बताइएगा, मैं टेलीग्राम पे इसके नोट्स जो हैं वो अपलोड करके लिंक आपको कमेंट सेक्शन में दे दूंगा, ठीक है, ओके। तो चलते हैं हम नेक्स्ट एक्ट पे। नेक्स्ट जो है वो हमारा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। ये काफी इंपॉर्टेंट एक्ट है, ये एक्ट जो है वो काफी इंपॉर्टेंट एक्ट है, government of India act 1990। Government of India act 1919 में क्या-क्या हुआ अब हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। देखिए सबसे पहले क्या होता है, सेंट्रल सब्जेक्ट्स, सेंट्रल सब्जेक्ट्स और प्रोविंशियल सब्जेक्ट को अलग-अलग कर दिया जाता है। सबसे पहले सेंट्रल सब्जेक्ट और प्रोविंशियल सब्जेक्ट को अलग-अलग कर दिया जाता है, ओके। अब प्रोविंशियल सब्जेक्ट में भी सबसे पहले सेंट्रल सब्जेक्ट और प्रोविंशियल सब्जेक्ट को अलग-अलग कर दिया जाता है, और जो प्रोविंशियल सब्जेक्ट होता है, ठीक है, उसे भी दो भागों में बांट दिया जाता है, एक होता है ट्रांसफर्ड और एक होता है रिजर्व्ड। इसका मतलब समझिए, कहने का मतलब क्या है यहां, कहने का मतलब यह है कि सेंट्रल सब्जेक्ट मतलब सेंट्रल सब्जेक्ट और प्रोविंशियल सब्जेक्ट को अलग-अलग करने से मतलब यह है कि अब सेंट्रल में जितने भी लॉज और एक्ट्स वगैरह जो बनेंगे, ठीक है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट देखेगी। प्रोविंशियल में जितने भी लॉज और एक्ट वगैरह बनेंगे उसे प्रोविंशियल गवर्नमेंट देखेगी। देखिए इसमें होता क्या है, इसमें ये होता है कि जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है अगर कोई ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट के अंतर्गत कोई लॉ बनाती है तो उस लॉ के लिए उसे सेंट्रल गवर्नमेंट के प्रति रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा। सेंट्रल गवर्नमेंट के प्रति रिस्पॉन्सिबल होने का मतलब क्या है कि कोई भी अगर लॉ बनाएगी तो वो लॉ सेंट्रल गवर्नमेंट के अ, अ, अंडर में होगा उससे बाहर हटके या बिना उसके परमिशन के नहीं हो सकता, ठीक है। जबकि जो रिजर्व सब्जेक्ट है उन रिजर्व सब्जेक्ट पे प्रोविंशियल गवर्नमेंट खुद से भी कोई लॉ बना सकती है। सिंपली कहने का सेंस यही है, जैसा आज प्रेजेंट में बेसिकली होता है, ठीक है, तो वही चीज़ है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है इसका। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। इसी के जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है बाई कैमरल लेजिस्लेचर। अब देखिए बाई, बाई कैमरल लेजिस्लेचर का मतलब क्या है? बाई कैमरल लेजिस्लेचर का मतलब यह है कि लेजिस्लेचर में दो पार्ट होना, जैसे कि upper house and lower house, ठीक है। तो बाई कैमरल लेजिस्लेचर की शुरुआत भी होती है, मतलब एक अपर हाउस और लोअर हाउस, इन दो भागों में, अ, लेजिस्लेचर को डिवाइड कर दिया जाता है, जैसा कि आज है, ठीक है, राज्यसभा एंड लोकसभा, उस तरीके से डिवाइड कर दिया जाता है। ओके, तो बाई कैमरल लेजिस्लेचर की शुरुआत होती है। ये था इसका सेकंड पॉइंट। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्ट है, इनकी पॉइंट्स को रिमेंबर रखिएगा। नेक्स्ट है three of the six members of viceroy executive council were to be Indian. अब देखिए यहाँ पे कहने का मतलब क्या है कि three of the six members of viceroy executive council were to be, uh, Indian. Viceroy executive council के छह में से तीन मेंबर जो होंगे वो भारतीय होंगे, ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है। अब इसका जो नेक्स्ट पॉइंट है वो ये है कि separate electorate for Sikh, Christians and Anglo Indians, Anglo Indians. कहने का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे कहने का सेंस क्या है, तो कहने का सेंस ये है कि इससे पहले जो सेपरेट रिप्रेजेंटेशन किया गया था वो हिंदुओं और मुस्लिमों के ऊपर किया गया था, ठीक है। मतलब मुस्लिम जो लोग होंगे वो मुस्लिम
नेता को ही वोट देंगे, हिंदू वाले हिंदू को देंगे। लेकिन यहाँ पे कम्युनल रिप्रेजेंटेशन जो था, मतलब जो ये सिस्टम था, इसको और भी ज़्यादा ब्रॉड कर दिया गया, ठीक है। अभी हिंदू मुस्लिम तक ही सीमित था, लेकिन ये चीज़ अब सिख, ठीक है, क्रिश्चियन और एंग्लो इंडियन तक भी बढ़ा दिया गया। तो ये एक काफ़ी ख़राब चीज़ थी, ठीक है। ओके, तो अब चलते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट जो है franchise, franchise for property, franchise for property, tax and education, ठीक है। तो प्रॉपर्टी, टैक्स और एजुकेशन के लिए फ्रेंचाइज भी दिया जाने लगा। ओके, ये चीज़ की भी शुरुआत हो गई। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है created a new office of high commissioner, created a new office of high commissioner. High commissioner के लिए एक नई ऑफिस क्रिएट की गई, ठीक है। Next, public service commission, finally public service commission जो था उसे ला दिया गया, ठीक है। उसके बाद प्रोविंशियल बजट, प्रोविंशियल बजट अभी तक सेंट्रल बजट चल रहा था, लेकिन अब प्रोविंशियल बजट और सेंट्रल बजट दोनों को अलग कर दिया गया। ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी, प्रोविंशियल बजट और सेंट्रल बजट को अलग कर दिया गया। ये कुछ इस एक्ट के इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट थे और बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी पॉइंट्स थे, ठीक है। तो ये इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, ठीक है। तो नेक्स्ट जो है वो है हमारा government of India act 1935, government of India act 1935, government of India act 1935। अब देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में क्या होता है, इसमें काफ़ी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। सबसे पहले है फेडरल लिस्ट, प्रोविंशियल लिस्ट और concurrent list. Federal list, provincial list और कंकरेंट लिस्ट।
ये तीन लिस्ट जो है, ये तीनों लिस्ट को सेपरेट रूप से बना दिया जाता है, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट तो ये था। दूसरा है abolished, abolished dyarchy in provinces. Provinces में डायआर्की को एबॉलिश कर दिया जाता है। ओके, नेक्स्ट है bicameralism in 6 out of 11 provinces. 11 में से 6 प्रोविंसेस में बाईकैमरलिज्म ला दिया जाता है, ठीक है, ये है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है हमारा रिजर्वेशन। सबसे पहले रिजर्वेशन, रिजर्वेशन की बात जो है वो भी इसी में की गई है, ठीक है, रिजर्वेशन की बात की गई है। उसके अलावा 10% जनसंख्या को, 10% जनसंख्या को मत देने का अधिकार, मत देने का अधिकार, अधिकार भी इसी में दिया गया है, ठीक है। ये थे कुछ पॉइंट्स। इसके अलावा आरबीआई, आरबीआई की स्थापना की गई, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। उसके अलावा federal public service commission, federal public service commission, जिसे हम बोल सक-, बोल सकते हैं, और क्या बोल सकते हैं, like PPSC, JPSC, Jharkhand public service commission etcetera, इसकी स्टार्टिंग हुई। उसके अलावा इसके बाद ओडिशा और सिंध, ओडिशा और सिंध नामक दो जगह भी बसाए गए। उसके अलावा संघीय, इस पॉइंट को आप हटा सकते हो, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये कुछ खास पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, ओके। या लिख लीजिए Odisha and Sindh, Odisha and Sindh. Next point है संघीय संघीय रेलवे प्राधिकरण प्राधिकरण की स्थापना भी की गई। ओके, तो ये कुछ पॉइंट्स थे इसके अंतर्गत, ठीक है। तो इसके अंतर्गत ये इतने सारे पॉइंट्स जो थे वो सभी थे, ठीक है। अब ये एक्ट खत्म हो चुका है और लास्ट है हमारा, लास्ट जो एक्ट है वो है हमारा Indian independence act of 1947। Indian independence act, independence act of 1947। इसमें सबसे पहले क्या किया गया, ब्रिटिश रूल जो था वो भारत में समाप्त हो गया। उसके बाद क्या हुआ, दूसरा पॉइंट, इंडिया पाकिस्तान अलग-अलग हो गया, ठीक है। उसके बाद ऑफिस ऑफ वायसराय समाप्त हो गया। उसके बाद ब्रिटिश पार्लियामेंट से लॉज आना बंद हो गए, ठीक है। उसके बाद और क्या हुआ, ये कुछ चीज़ें हुई। उसके बाद और क्या हुआ, और देख लीजिए, office of secretary, office of secretary भी बंद हो गया। उसके अलावा टाइटल्स को एबॉलिश कर दिया गया, टाइटल्स नहीं ले सकते आप कोई भी, महाराजा अधिराज, विक्रमादित्य एसेट्रा, ऐसे कोई भी टाइटल आप नहीं ले सकते। उसके अलावा सिविल सर्विसेज जो थे उनको अलग रूप से सुचारू बनाया गया, ठीक है। तो ये सारे ही जो एक्ट्स थे हमारे ख़त्म हो चुके हैं। कंपनी रूल, क्राउन रूल के अंतर्गत जितने भी एक्ट्स थे वो सभी ही ख़त्म हो चुके हैं, ठीक है। अगर आप इन पे डिटेल वीडियो चाहते हो तो हम डिटेल वीडियो, वीडियो भी ला देंगे, ठीक है। ये एक रिवीजन प्रोस्पेक्टिव से था और रिवीजन प्रोस्पेक्टिव से सभी कुछ इसमें मैंने कवर करने की कोशिश की है, ठीक है। मतलब अगर आप इसके नोट्स बना लेते हो और अगर आप रिवीजन प्रोस्पेक्टिव से देखते हो तो आप एक बार में सब कुछ देख सकोगे, एक फास्ट रिवीजन 5 मिनट 10 मिनट में सभी कुछ आप रिवाइज कर पाओगे एक बार में, ओके। अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी हैं मेरे पास, कुछ क्वेश्चन भी है मेरे पास इससे रिलेटेड।
उन क्वेश्चन को हम नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में सॉल्व करेंगे। ओके, आप देख सकते हैं निम्नलिखित में से ये क्वेश्चन जो है ये इसी घटना चक्र से ही है, बाहर से नहीं है, ठीक है। आप, आप देख भी सकते हो यूपीपीसीएस मेंस में 2010 में आया हुआ क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस अधिनियम में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया, अब पढ़ चुके हैं हम इसे। नेक्स्ट है सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है, इसे भी हम देख चुके हैं। यूपीआरओ एआरओ का एआरओ में आया हुआ ये क्वेश्चन है, ठीक है, 2016 का है। ओके, उसके अलावा और भी है, नियंत्रण परिषद की स्थापना मैं बता चुका हूँ 1773 में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना, ठीक है। उसके अलावा ये सारे ही एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चन है, कुछ में मैंने यहाँ पे नोट नहीं किया कि किस एग्जाम में आए हुए हैं, लेकिन ये सारे ही एग्जाम में जब आप अपनी बुक में देखोगे, घटना चक्र की बुक में, उसमें साफ-साफ मेंशन किया है कौन सा क्वेश्चन कौन सा एग्जाम में आया हुआ है। ओके, उसके अलावा और भी आप देख देख सकते हो 1813 का चार्टर अधिनियम, ठीक है, निम्नलिखित में से किससे भारत में अंग्रेजी शिक्षा की नींव पड़ी, सब कुछ मैंने कवर किया है, सब कुछ इस नोट्स में सब कुछ कवर है। उसके बाद आ, किस अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश संसद ने चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर ईस्ट इंडिया कंपनी, ये सभी कुछ हम देख चुके हैं। चार्टर एक्ट 1813, ठीक है, 1919 का अधिनियम में कौन सी प्रमुख विशेषताएं, प्रांतों की कारिणी सरकार में द्वैध शासन की व्यवस्था, सब कुछ हम देख चुके हैं। ये सब कुछ मतलब कोई भी ऐसा क्वेश्चन, कहने का मतलब ये है कोई भी ऐसा हमारा क्वेश्चन नहीं है जो जितना मैंने कवर किया उससे बाहर का हो इस बुक में जो दिया गया है, ठीक है। मतलब जो मैंने बताया कि अगर आप रिवीजन के प्रोस्पेक्टिव से देखते हो तो आपका इस चैप्टर से एक बहुत ही अच्छा रिवीजन इस नोट्स से हो जाएगा। और अगर आपको ये नोट्स चाहिए, ठीक है, तो ये नोट्स मैं प्रोवाइड भी कर दूंगा आपको, आपके टेलीग्राम पे मैं प्रोवाइड कर दूंगा, आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, ठीक है। ओके, तो एक, आ, ये सारे क्वेश्चन हैं जो आप देख पा रहे होंगे, ये सारे हम सॉल्व करेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। ये सारे ही इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन है और नेक्स्ट क्लास में हम ये सारे क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल भी मिस ना करें, ओके, ठीक।